हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा जो है रिवीजन सीरीज चल रहा है, जिसके अंतर्गत हम पी वाई क्यूज और एम सी क्यू क्वेश्चन देख रहे हैं। तो इससे पहले आपको एक ज़रूरी सूचना दे दे रहे हैं कि आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़कर डेली लाइव क्विज कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। वहाँ पे हम नाइन ए एम और नाइन पी एम पर लाइव क्विज करवाते हैं, जिसे आप अटेंड कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। विशेषीकृत अभिलक्षणों की पहचान हेतु व्यवस्थित और वस्तुपरक पद्धति में प्रलेखित संप्रेषण के विश्लेषण में हम निम्नलिखित में से किस प्रणाली का उपयोग करते हैं? केस स्टडी, साहचर्य तकनीक, विषय वस्तु विश्लेषण या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा जहां भी हम प्रलेखित संप्रेषण आदि का विश्लेषण करते हैं व्यवस्थित तरीके से, तो उसे हम विषय वस्तु विश्लेषण का प्रयोग करते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस विचारक ने कहा है कि व्यक्ति किसी भी प्रकार के तथ्यों को वर्गीकृत करता है जो परस्पर संबंधों में देखता है और उनके अनुक्रम का वर्णन करता है, वैज्ञानिक प्रणाली को लागू कर रहा है, वह विज्ञान का व्यक्ति है? Karl Popper, E Neyman, J Galton या कार्ल पियर्सन। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा डी, कार्ल पियर्सन का कथन है अगर कोई व्यक्ति किसी तथ्य का वर्गीकरण करके उसके बीच संबंधों को देख वैज्ञानिक तरीके से देखकर या अध्ययन करता है तो वह विज्ञान का व्यक्ति है। अगला है, माध्य के सभी पदों के विचलनों का योग सदैव होता है एक, जीरो, दो या छः। तो विचलनों का योग जो होता है सदैव जीरो होता है, शून्य होता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक अस्थिर औसत है? माध्य, बहुलक, माध्यिका या ज्यामिति। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा वह होगा बहुलक। बहुलक जो है सर्वाधिक अस्थिर औसत रखता है क्योंकि यह बढ़ता और घटता, बढ़ता घटता रहता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुसंधान अभिकल्प नगरीय मध्य वर्ग जनसंख्या के मताधिकार के व्यवहार के अध्ययन के लिए उपयुक्त होगा? अन्वेषणात्मक, वर्णनात्मक, प्रयोगात्मक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो जब भी हम किसी अनुसंधान के अभिकल्प में नगरीय मध्यम वर्ग जनसंख्या की अध्ययन करेंगे या उनके व्यवहारों का अध्ययन करेंगे तो उसका हम वर्णन करेंगे। अन्वेषणात्मक में नए सिद्धांतों की खोज की जाती है। प्रयोगात्मक में सिद्धांतों का परीक्षण एवं पुनर्परीक्षण करके कार्य कारण के संबंधों को देखा जाता है। अगला है प्राकृतिक और सामाजिक विज्ञानों के बीच अंतर अन्वेषक संज्ञानात्मक आशयों से उत्पन्न होते हैं, यह किनका विचार है? अगस्त काम्टे का, इमाइल दुर्खीम का, मैक्स वेबर का या कार्ल मैनहीम का? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा मैक्स वेबर। मैक्स वेबर ने प्राकृतिक और सामाजिक विज्ञानों के बीच अंतर कर बौद्धिक आशय को उत्पन्न किया है। अगला है मौखिक इतिहास विधि के माध्यम से हम किसका संकलन करते हैं? मानव घटनाओं के आंकड़े को, जीवित लोगों के संस्मरण को, इतिहासकारों के संस्मरण को या मानव शरीर के आंकड़ों को। जब हम मौखिक इतिहास विधि को जानने की बात करते हैं तो जीवित लोगों के पिछली घटनाओं के बारे में जानने के लिए हम मौखिक इतिहास विधि का प्रयोग करते हैं। अगला है फैलाव को मापने के नापने के पैमाने अर्थात औसत और मानक विचलन क्या दिखाते हैं? असमानता का परिणाम, समानता का परिणाम, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो जहाँ भी फैलाव अर्थात अंतर की बात होगी वहाँ पे असमानता का परिणाम दिखाते हैं कि जो विचलन होता है कोई मध्यिका उसका निकाल लेते हैं तो उस इस स्टेज से जैसे बारह, पंद्रह और पच्चीस को ले लिए हम, तो हम इसे माध्य मान लिए, तो इससे इसका विचलन कितना है और इसका विचलन कितना है, तो यह इन दोनों के बीच का जो है असमानता को बताता है। अगला है आर के मर्टन के अनुसार अंतर्वस्तु विश्लेषण में निम्न में से क्या शामिल होता है? असमानता का परिणाम, प्रतीकों की गणना, अभियान विश्लेषण या गुणात्मक विश्लेषण। तो यहाँ पे गुणात्मक विश्लेषण छोड़ के असमानता का परिणाम, प्रतीकों की गणना, अभियान विश्लेषण, इन तीनों को सम्मिलित किया जाता है। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा डी, एक दो तीन। अगला कथन है निम्न में से कौन से औसत की केवल बंद सिरों वाली सारणी से ही गणना की जाती है? माध्य से, माध्यिका की, बहुलक की या उपर्युक्त सभी। तो उपर्युक्त सभी का जो है बंद सिरों के तहत ही गणना की जाती है।
अगला है अन्योन्य आश्रितता निम्न में से किसके मध्यम सहपरिवर्तनीयता का स्तर बताता है? गुणात्मक चरों के, परिणात्मक चरों के, परिणात्मक एवं गुणात्मक दोनों के चरों का कोई भी संयोजन नहीं। तो यहाँ राइट होगा अन्योन्य आश्रितता निम्न में से जो है संख्यात्मक या परिमाणात्मक चर के बीच का सहपरिवर्तनीयता स्तर बताता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एक गुणात्मक और दूसरे गुणात्मक चरों के बीच सहपरिवर्तन की मात्रा की माप कर सकता है? यूले, फाई, काई स्क्वायर या रो। तो राइट आंसर होगा काई स्क्वायर जो होता है वह गुणात्मक, एक गुणात्मक चर से दूसरे गुणात्मक चरों के बीच के सहपरिवर्तन की मात्रा का माप करता है। अगला है अलग अलग समय पर आंकड़ों के संग्रहण को शामिल करते हुए अध्ययन प्रारूप निम्न में से किससे जाना जाता है? सह गण अध्ययन, प्रचलन अध्ययन, व्यापक प्रतिनिधित्व अध्ययन या देशांतरी अध्ययन। जब हम किसी डाटा, एक डाटा के ऊपर अलग अलग समय में अध्ययन करते जाते हैं, जैसे किसी बालक का अध्ययन करना है तो उसके बालक अवस्था, युवा अवस्था, वयस्क अवस्था, वृद्ध अवस्था को एक अलग अलग समय में देखा जाता है, तो उसे हम देशांतरी अध्ययन के तहत रखेंगे। अगला है शोध की विवेचनात्मक दृष्टिकोण जिसके सिद्धांत निगमनात्मक रूप से व्युत्पन्न किए जाने के बजाय केवल आंकड़ों की जांच से ही जनित होते हैं, अर्थात तो निम्न में से कौन सा है? तर्कसंगत, प्रतिमामला विश्लेषण, निरंतर तुलनात्मक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो जब शोध के विवेचनात्मक दृष्टिकोण जिसमें सिद्धांत निगमनात्मक रूप से व्युत्पन्न किए जाते हैं तो उसे तर्कसंगत सिद्धांत की श्रेणी में रखा जाता है। अगला है एक परिकल्पना जो सुझाव देती है कि अध्ययन के दौरान परिवर्तनों के बीच कोई संबंध नहीं होता, निम्न में से किस रूप में जाना जाता है? संघर्ष परिकल्पना, सांत्वना परिकल्पना, शून्य परिकल्पना या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सूर्य परिकल्पना जो है यह सुझाव देता है कि जो दो चर हैं इनके बीच कोई संबंध नहीं है। अगला है समाज के अध्ययन में अगस्त काम्टे ने कौन सा परिप्रेक्ष्य प्रयोग किया है? संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य, ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य, संघर्ष परिप्रेक्ष्य या प्रकार्यात्मक परिप्रेक्ष्य। तो अगस्त काम्टे ने जो है ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य का समाज के अध्ययन में प्रयोग किया है।
अगला है, निम्नलिखित में से किसने कहा है कि सभी प्रतिमा जो है समाविष्ट मानते हुए जो कि मानव जीवन के किसी भी प्रकार से जुड़े हैं, वह बिलो दी विश्व का अनुकरण करते हैं? Auguste Comte, J Spencer, G Simmel या ई दुर्खीम, इमाइल दुर्खीम। तो राइट आंसर हो जाएगा जॉर्ज सिमेल जो है बिलो दी विश्व अवधारणा की बात करते हैं। इन्होंने कहा सभी प्रतिमान जो है समाविष्ट होते हुए मानव जीवन को किसी भी प्रकार से प्रभावित करते हैं या उनसे जुड़े हुए होते हैं, वह बिलो दी विश्व का अनुकरण अर्थात उसकी अवधारणा के अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। अगला है, मार्क्स के चिंतन में संशोधन और पुनराभिमुखीकरण के नए सिद्धांत बनाए जाने को कहते हैं। नव मार्क्सवादी सिद्धांत, उत्तर मार्क्सवादी सिद्धांत, पूर्व मार्क्सवादी सिद्धांत या मार्क्सवाद के सिद्धांत की समालोचना। तो नव मार्क्सवाद का चिंतन का जो संशोधन किया गया था, उस नए सिद्धांत को हम नव मार्क्सवादी सिद्धांत के तहत जानते हैं। अगला है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए दिए गए कूटों की सहायता से। तो सूची एक में जो है सिद्धांत को की तार्किकता के प्रकार दिए हैं और सूची दो में उनकी डिफिनेशन से संबंधित वो। तो व्यवहारिक तार्किकता जो है वह व्यक्ति के व्यवहारवादी अहमवादी इरादों के दृष्टिकोण से दुनिया की गतिविधियों को देखता है। सैद्धांतिक दृष्टिकोण के अंतर्गत हम तार्किक और निगमन, आगमन, कार्य कारण आदि प्रभावों के रूप में संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं के रूप में देखते हैं। मौलिक तार्किकता को हम व्यवस्था के मूल्य के संदर्भ में साधन साध्य की श्रेणी में अर्थात साधन साध्य का चयन करके व्यवस्था मूल्य का देखता है। वहीं औपचारिक तार्किकता जो होता है वह साधन साध्य संगठन एवं सार्वभौमिक अनुप्रयुक्त नियम के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ए दो एक चार तीन। अगला है नारीवादी ज्ञानवाद ऐसी अवधारणा है जो सिद्धांत पर आधारित है। किस सिद्धांत पर आधारित है? समाजशास्त्र और नारीवाद के बीच व्यवसाय तथा नारीवादीकरण, यौनात्मकता या भावनात्मक संबंधों पर बल देते हुए महिलाओं के अपने अनुभव और स्थान का प्रतिबिंबन। तो नारीवादी ज्ञानवादी ऐसी अवधारणा है जो भावनात्मक संबंधों पर बल देते हुए महिलाओं के अनुभव और उनके स्थान के प्रतिबिंबन के सिद्धांत पर आधारित है। अगला है सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए दिए गए कूटों की सहायता से। सूची एक में रचनाएँ हैं और सूची दो में उनसे संबंधित लेखक। तो मैडनेस एंड सिविलाइजेशन जो पुस्तक है वह मिशेल फूको या माइकल फुकाल्ट से संबंधित है। Capitalist and modern social theory पुस्तक जो है यह एंथनी गिडिंग्स से संबंधित है, capitalist and modern sociological theory. अगला है राइट एंड डिफरेंस की बात करते हैं जैक्स दरीदा, और स्ट्रक्चरल एंथ्रोपोलॉजी की बात करते हैं क्लाउड लेविस्ट्रास। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा दो चार एक तीन। तो दो चार एक तीन हमारा ऑप्शन सी में है। अगला, निम्नलिखित में से किसने हंसले नहीं हुर्सल हुर्सल के घटना विज्ञान के दृष्टिकोण की आलोचनात्मक विनियोग प्रस्तुत किया है? Alfred Schutz, Peter Berger, Luckmann या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो हर्सल के शिष्य जो अल्फ्रेड सूट्स थे उनकी जो है आलोचना करते हुए उनके जो सिद्धांत है उसमें इन्होंने सुधार किया था। अगला, किसने धर्म का साहित्य सॉरी धर्म का सामाजिक सत्य पुस्तक में यह कहा है कि समाजशास्त्रियों को एक प्रविधि नास्तिक रवैया अपनाना चाहिए और यह चर्चा करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए कि धर्म सामाजिक रचना से अधिक कुछ नहीं है। Peter Berger, Alfred Schutz, Luckmann या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर यहाँ हो जाएगा ए। बर्जर का कथन है कि समाजशास्त्रियों का एक प्रविधिक परक नास्तिक रवैया अपनाना चाहिए, उन्हें यह नहीं चर्चा करने की कोशिश ही नहीं करना चाहिए कि धर्म सामाजिक संरचना में से अधिक कुछ नहीं है। अगला है कॉन्सिक्वेंस ऑफ मॉडर्निटी पुस्तक किसने लिखी है? Jurgen Habermas, Anthony Giddens, Jacques Derrida, Michel Foucault या माइकल फूको। तो राइट आंसर यहाँ बी हो जाएगा। कॉन्सिक्वेंस ऑफ मॉडर्निटी जो पुस्तक है वह एंथनी गिडिंग्स से संबंधित है। अगला है समाजशास्त्र के अंतर्गत उस सैद्धांतिक और विशेषिक दृष्टिकोण की शुरुआत किसने की है जो यथार्थ बोध निर्माण में लागू सामाजिक सक्षमता प्रणालियों को स्पष्ट करता है? Erving Goffman, H Garfinkel, Anthony Giddens या लुकान या लकमैन। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा गारफिंकल ने कहा है कि समाजशास्त्र के अंतर्गत सैद्धांतिक और विशेषज्ञ दृष्टिकोण की शुरुआत करते हुए कहा यथार्थ बोध निर्माण लागू सक्षमता और प्रणालियों को स्पष्ट करने का श्रेय गारफिंकल को दिया जाता है।
अगला है जुर्गेन हैबरमास की सैद्धांतिक सोच में किस पक्ष का सर्वाधिक आलोचना हुई है? व्यवस्थाओं के सिद्धांत पर, सामाजिक विकास के विकासात्मक मॉडल की, सैद्धांतिकरण की अधिक अमूर्त प्रकृति पर, तो इन सभी पर जो है इनकी आलोचना की गई है। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा वह होगा डी, एक दो तीन। अगला, एंथनी गिडिंग्स के स्ट्रक्चरेशन सिद्धांत की प्राथमिकता किसे दी गई है? संरचना को, एजेंसी को, संरचना और एजेंसी दोनों को, या दोनों में से कोई नहीं। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा एंथनी गिडिंग्स ने जो है इनमें से प्राथमिकता जो है किसी को नहीं दिया है, अर्थात दोनों को समान रूप से इन्होंने प्रयोग किया है, अर्थात समान रूप से देखते हैं। अगला है कार्ल मार्क्स के अनुसार कामगार का अलगाव उससे किस कारणवश होता है? उत्पादन और उत्पादन क्रियाकलाप में अलगाव के कारण, परिवार से अलगाव के कारण, मानव संभावना से अलगाव के कारण या समाज से अलगाव के कारण। तो कार्ल मार्क्स के अनुसार जो कामगार का अलगाव होता है वह उत्पादन और उत्पाद के क्रियाकलाप से अलगाव के कारण होता है। अगला है जैक्स दरीदा ने भाषा को निम्न में से किस तक घटाया है? ऐसे लेखन जो अपने विषयों को बाध्य करता है, ऐसे लेखन जो अपने विषयों को बाध्य नहीं करता है, उपर्युक्त में से दोनों या कोई नहीं। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा जैक्स दरीदा ने भाषा को एक ऐसे लेखन तक जो अपने विषयों को बाध्य नहीं करता है के रूप में घटाया है। अगला है किसने मार्क्स के पूर्ववर्ती दार्शनिक कार्य और उनके परिवर्तित वैज्ञानिक अवधारणाओं और ज्ञान के ज्ञान मीमांसी अंतराल का पता लगाया है? Alfred Schutz, J Alexander, L Althusser या टी बार्टेन। तो राइट आंसर हो जाएगा अल्थ्यूजर ने जो है मार्क्स के पूर्ववर्ती दार्शनिक कार्य, अर्थात इन्होंने युवा मार्क्स और मेच्योर मार्क्स, अर्थात इन्होंने जो प्राथमिक या पहले के जो इस शुरुआती समय के उनके जो दर्शन या कार्य थे उन्हें इन्होंने युवा मार्क्स के रूप में देखा है और बाद के कार्यों को इन्होंने मेच्योर मार्क्स या परिपक्व मार्क्स के रूप में जो है विभाजित करते हैं। अगला है किसने वैश्वीकरण को विश्वव्यापी सामाजिक संबंधों के गहनीकरण के रूप में वर्णित किया है, जिसके द्वारा दूरस्थ स्थानों को इस प्रकार जोड़ा जाता है कि एक स्थान पर होने वाली घटनाएँ कई मील दूर हो रही प्रक्रियाओं से प्रभावित होती हैं।
और इसके विपरीत थी। D Nayyar, Anthony Giddens, Y Singh या अमर्त्य सेन। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा वह होगा एंथनी गिडिंस ने जो है वैश्वीकरण के विश्वव्यापी सामाजिक संबंधों के गहनीकरण के रूप में वर्णित करते हुए यह कहा है कि अगर विश्व वैश्वीकरण के माध्यम से कोई घटना एक जगह घटती है तो उसका प्रभाव मीलों दूर हो जा होता है और कहीं-कहीं तो इसके विपरीत भी उसका प्रभाव पड़ता है। जैसे औद्योगिकरण किसी दूसरे देश में हुआ है, लेकिन जो उसका प्रभाव है वह सभी को भोगना पड़ रहा है प्रदूषण के रूप में या मौसम के जो है जलवायु परिवर्तन के रूप में। अगला है जैक्स दरीदा ने मुख्य रूप से किस पर ध्यान केंद्रित किया है? लोगों की भाषा का विखंडन, लोगोसेंट्रिज्म का विखंडन, उस संरचना का विखंडन जो लोगों को बाध्य करती है, या गुलाम थिएटर का विखंडन। तो जैक्स दरीदा का जो मुख्य रूप से ध्यान केंद्रित था वह लोगोसेंट्रिज्म का विखंडन के रूप में देखा जाता है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।